जय दोस्तों, स्वागत है आपका इस चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे APSU University UG PG के फर्स्ट सेकंड थर्ड ईयर के परीक्षा फॉर्म कैसे भरना है 2022 के। अगर आपने अवधेश प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी के यूजी में या पीजी में एडमिशन लिया हो, फर्स्ट के हो चाहे सेकंड के हो चाहे थर्ड ईयर के हो, इनका जो परीक्षा फॉर्म है कैसे भरना है पूरी जानकारी को इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना है तभी आपको अच्छे समझ में आ पाएगा। तो चलिए सबसे पहले हम गूगल पर चलते हैं। तो दोस्तों गूगल पर आने के बाद आपको सर्च करना है A P S U M P online. तो इसके बाद आपके सामने फर्स्ट नंबर पर एक लिंक आ जाता है, इस लिंक पर हमको क्लिक कर देना होता है। जैसे ही हम इस लिंक पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक नया विंडो ओपन हो जाता है। तब तक वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, कोई भी डाउट हो कमेंट करें। तो दोस्तों हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, हम इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर रेड कलर में एक सर्विसेज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप इसके नए विंडो पर ट्रांसफ़र हो जाएंगे, यानी कि वहाँ पर हमें लिंक दिखाई देगा कि परीक्षा फॉर्म हमें कैसे भरना है, यानी कि परीक्षा फॉर्म भरने की जो लिंक है वो आपको दिखाई दे जाएगी। इसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का एक मैसेज आ जाएगा। अब यहाँ पर इसको कुछ नहीं करना है, इसको क्लोज करना है और यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। और जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको लिंक दिखाई देता है APS annual examination form regular second year third year exam 2022। अगर आप second year third year regular के स्टूडेंट हैं तो आपको जे फर्स्ट नंबर पर लिंक दिखाई दे रहा है, इस वाली लिंक का यूज करना है जो कि चौदह फरवरी से अप्लाई होना स्टार्ट हो गए हैं। अगर आप सेकंड ईयर और थर्ड ईयर के प्राइवेट के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर लिंक दिखाई देगा B A B com B S C B H S C second year third year private, जैसा कि यहाँ पर आप देख भी पा रहे हैं। तो फिर आपको इस लिंक का यूज करना है, ठीक है। और जो प्रोसेस रहेगा ना वो सेम रहेगा सभी का। और यहाँ पर अगर हम फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट की बात करें जिन्होंने फर्स्ट सेमेस्टर में यूजी के या पीजी के फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लिया है तो फर्स्ट सेमेस्टर के भी तेईस फरवरी से अप्लाई होना शुरू हो चुके हैं। रेगुलर स्टूडेंट के लिए इस वाली लिंक का यूज करना है। सभी का सेम प्रोसेस है, कोई किसी में भी डिफरेंट नहीं है, थोड़ा बहुत डिफरेंट रहता है सबसे लास्ट में, वो मैं आपको वीडियो में बता दूंगा क्या डिफरेंट रहता है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हम क्या करेंगे, रेगुलर का फॉर्म भरना है या प्राइवेट का फॉर्म भरना है, वो वाली लिंक पर हम क्लिक कर देते हैं। अब दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो हमारे सामने आ जाएगा। यहाँ पर हमें कुछ क्राइटेरिया फिल करना है, जैसे कि हमें हमारा एनरोलमेंट नंबर फिल करना है। जैसे ही यहाँ पर आप एनरोलमेंट नंबर फिल करोगे तो सेमेस्टर में वहाँ पर आ जाएगा सेकंड ईयर या थर्ड ईयर। जो अगर आप सेकंड ईयर के होंगे तो यहाँ पर सेकंड ईयर शो हो जाएगा, अगर आप थर्ड ईयर के होंगे तो थर्ड ईयर शो हो जाएगा। और अगर आप रेगुलर के स्टूडेंट होंगे तो यहाँ पर रेगुलर ऑटोमेटिक आ जाएगा, अगर आप प्राइवेट के होंगे तो यहाँ पर प्राइवेट ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पर एनरोलमेंट नंबर जैसे ही फिल करोगे। इसके बाद में यहाँ पर जो कैप्चा कोड दिया गया है वो कैप्चा कोड फिल करना है और गो पर आपको क्लिक कर देना है। चलिए एक कैंडिडेट का मैं यहाँ पर अप्लाई करके दिखाता हूँ आपको कि किस तरह का हमारे सामने इंटरफेस आता है।
तो दोस्तों अब हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। हमारी सबसे पहले हमें हमारी पर्सनल डिटेल्स दिखाई देंगी, जैसा कि हमारा फ़ोटो सिग्नेचर हो गया, हमारा नेम डेट हो गया, हमारा एनरोलमेंट नंबर हो गया। आप दोस्तों सेकंड ईयर के हों, चाहे 3rd year के हों, चाहे फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हो, चाहे 1st year के स्टूडेंट हो, सभी के लिए सेम प्रोसेस है। यहाँ पर थोड़ी सी चेंजिंग होगी, अभी मैं आपको बताऊंगा। देखिए यहाँ पर सभी जगह पर तो आपको यहाँ पर कोई भी काम नहीं करना है, यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल्स मैंने आपको बताई दी है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें जो अपने सब्जेक्ट है ना वो यहाँ पर सिलेक्ट करने हैं, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि हमें अपने सब्जेक्ट दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब आपका सेकंड ईयर में आपने एडमिशन लिया है तो सेकंड ईयर में आपका सब्जेक्ट कौन सा है, ठीक है, आपके सब्जेक्ट कौन से हैं ये तो आपको बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सिलेक्ट किए हुए दिखाई देंगे। कुछ सब्जेक्ट आपको बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्ट किए हुए दिखाई देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हमें जो सब्जेक्ट सिलेक्ट करने, जैसा कि अगर आप पब्लिक फाइनेंस पेपर फर्स्ट है तो यहाँ पर आपको चेक मार्क कर देना है। अगर ये भी आपका है तो यहाँ पर चेक मार्क करना है। जो आपके फर्स्ट ईयर में सब्जेक्ट थे, अगर आपको अपने सब्जेक्ट नहीं पता है तो आप अपने कॉलेज से कॉन्टैक्ट करके आप अपने जो सब्जेक्ट है वो जान सकते हैं। तो इस तरह से आपको अपने सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं यहाँ पर आपको प्रीवियस रिजल्ट डिटेल्स दिखाई देगा और यहाँ पर हमें अपना प्रीवियस एजुकेशनल डिटेल्स यहाँ पर फिल करना है। जैसा कि हम 3rd year का अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर 1st year 2nd year की डिटेल्स अप्लाई करनी है। अगर आप सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर आपको केवल एक ही ऑप्शन दिखाई देगा फर्स्ट ईयर का। अगर आप फर्स्ट सेमेस्टर के या फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, वो ट्वेल्थ क्लास की डिटेल्स फिल करने का यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दिया जाए। तो यहाँ पर आपको इस तरह से डिटेल्स फिल करनी है। यहाँ पर अपना रिजल्ट सेलेक्ट करना है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि देख पा रहे हैं, अगर आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर आपको रिजल्ट सेलेक्ट करना है पहले। अब रिजल्ट में अगर आप पास हैं, आपका फर्स्ट ईयर का रिजल्ट क्या था तो यहाँ पर पास पर सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप सप्लीमेंट्री आए थे तो सप्लीमेंट्री पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको ऑब्टेंड मार्क डालने हैं अपने और टोटल मार्क डालने हैं। यहाँ पर आपकी अगर सप्लीमेंट्री है, ए टी के टी है तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। अगर आपकी नहीं है तो इसको छोड़ देना है, ठीक है। इसी तरह से आपको सेकंड ईयर में करना है। सेकंड ईयर में पास सप्लीमेंट्री है वो करना है, अन्यथा इसको छोड़ देना। अब यहाँ पर आपको चेक मार्क करना है और अप्लाई कर देना है। जैसे ही हम अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब हमें अपना पेमेंट करना है, तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना एप्लीकेशन नंबर दिखाई देगा। इस एप्लीकेशन नंबर को नोट डाउन करके रख लेना है, क्योंकि भविष्य में जो भी कोई भी काम होगा इसी एप्लीकेशन नंबर से होगा, तो इस एप्लीकेशन नंबर को नोट डाउन करके रख लेना है। यहाँ पर आपकी जो भी फीस रहने वाली है वो फीस आपको दिखाई दे जाए। अब आपको कुछ नहीं करना, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है और सबसे नीचे आने पर दोस्तों आपको क्या दिखाई देता है, यहाँ पर प्रोसेड टू पेमेंट, ठीक है। प्रोसेड टू पेमेंट का आपको एक लिंक दिखाई देगा, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने बहुत सारे इंटरफेस आ जाएंगे, जैसे कि net banking, credit card, debit card, जिसके माध्यम से आपको पेमेंट करना है उसके माध्यम से पेमेंट कर लीजिए। और जैसे ही आप अपना पेमेंट कर लेते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपका पेमेंट कंप्लीट हो गया है तो यहाँ पर आपका बार कोड भी आ जाएगा, ट्रांजैक्शन आईडी आ जाएगी, एप्लीकेशन फीस आ जाएगी, जो भी आपकी एप्लीकेशन फीस लगने वाली, पेमेंट स्टेटस आ जाएगा। अब आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते जाना है और सबसे नीचे आने पर आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे नीचे आ जाना है। और जैसे ही यहाँ पर आप सबसे नीचे आ जाते हैं तो आपको प्रिंट का एक ऑप्शन दिखाई देता है, ठीक है। यहाँ पर एक प्रिंट का ऑप्शन जैसा कि देख पा रहे हैं, इस प्रिंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको चेक मार्क कर देना है I have certified, और यहाँ पर प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। और जैसे ही आप इसका प्रिंट आउट निकाल लेते हैं, आपको इसको College में सबमिट कर देना है। College में सबमिट होने के बाद में आपका अप्रूव हो जाएगा फॉर्म, और जब भी आपके एग्जाम्स होंगे तो एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। तो ये पूरी प्रोसेस थी जो मैंने आपको बता दी है। अगर आपको कोई भी डाउट हो कमेंट करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया फॉलो कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।